Jai Hind Dosto, मुझे एक कैडेट ने कमेंट किया और बोला कि आप हमें एक वीडियो बना के बताओ जिसमें हम dms shoes को क्या कर सके, पॉलिश। तो जनरली कैडेट्स क्या करते हैं, वो जो अपना ब्रश रहता है और जो शू पॉलिश करने की पॉलिश रहती है उसको लेते हैं और लेस बंधे हुए होते हैं और उसके साथ ही वो पॉलिश करना स्टार्ट कर देते हैं। और ये जो तरीका देख रहे हैं ये तरीका बिल्कुल सही नहीं है, ठीक है। तो इसको मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से पॉलिश करना है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपने shoes के सभी लेस को ओपन कर लेना है, कुछ इस तरीके से ओपन कर लेना है। उसके बाद क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। दोनों shoes के लेस ओपन करना है, उनको साइड में रखना है। अब आपको क्या करना है, shoes को खोलने के बाद आपको पॉलिश करना है। तो पॉलिश किस तरीके से करना है, आपको हाथ अंदर डालना है ताकि आप अच्छे से पॉलिश कर पाए, और आप जितना ज़्यादा उसको पॉलिश करेंगे उतना ज़्यादा शाइन करेगा। यानी कि कुल मिला के बात ऐसी कि जहाँ पे हम लेस बांधते हैं वो वाला पोर्शन भी आपको पॉलिश करना है। और shoes को पॉलिश करने का सही तरीका ये है कि आप उसमें अंदर हाथ डालें और उसको अच्छी तरीके से राउंड शेप में आराम से धीरे धीरे करके पूरा पॉलिश करें। सेकंड बात यह है कि आपको ज़्यादा पॉलिश नहीं लेना है, आपको कम ही पॉलिश लेना है छोटे से ही अमाउंट में, लेकिन उसको अच्छे से पॉलिश करना है, ठीक है। कई सारे क्या करते हैं, ज़्यादा पॉलिश ले लेते हैं और फिर लगा देते हैं और डेड सीट। नहीं, आपको लेना थोड़ी सी पॉलिश है बट उसको पॉलिश यानी कि रगड़ना ज़्यादा है, जितना ज़्यादा रगड़ोगे उतनी ज़्यादा शाइनिंग आएगी। बस सिंपल है, शू लेस आपको पॉलिश करना है, उसके बाद आपने लेस उसमें डालना है। और यहाँ पे एक हिंट देना चाहूँगा कि कई बार क्या होता है कि कई सारों के शू लेस काफ़ी छोटे होते हैं, तो कोशिश करना है कि उन्हें आप इस पैटर्न में लगाएं कि आपका इजीली जो राउंड है वो पूरा कंप्लीट हो जाए और आप इजीली शू लेस को बांध सके, ठीक है। और जिनके लॉन्ग रहते हैं उनको तो कोई दिक्कत नहीं, वो आराम से किसी भी पैटर्न में डाल सकते हैं और अपने शू लेस को बांध सकते हैं, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको शू लेस को बांधना कैसे, टाइट कैसे करना है और साथ में बांधने का सही तरीका क्या है। तो सबसे पहले आपको कुछ इस तरीके से आगे से पूरा करते हुए पीछे और पूरा लास्ट तक इस तरीके से पूरा टाइट कर लेना है, दोनों तरफ बराबर लेस लेंगे। उसके बाद क्या करना है, एक नोट यहाँ लगाया। उसके बाद क्या करना है, आपको इसे पीछे ले जाना है, पीछे ले जाकर उसे साइड में से निकालना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे भी आपको एक क्या करना है, एक नोट लगाना है कुछ हल्की सी बस ऐसी वाली। फिर एक और राउंड लेके आना है। यहाँ आपको मैं आपको बता दूँ ये राइट वाला शू है मेरा, तो ठीक है, इसको लेफ्ट साइड वाली साइड में लाके तीन राउंड ऐसे कंप्लीट हो जाएंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे इस तरीके से इसे बांध लेना है। अब बांधने का तरीका आप देख लीजिए, आपको इस तरीके से ना कि एक छोटा सा बस एक फरफुंदा टाइप का ही बनाना है आपको, जिसे आप खींचे तो खुल जाए, बस डेड सीट। देखिए इस तरीके से आपको शू को अपने बांधना है, तो बहुत प्यारे लगेंगे। ड्रिल वगैरह करोगे तब कोई दिक्कत नहीं आएगी। इसी प्रकार हम लेफ्ट वाले को भी टाइट करेंगे, ठीक है। उसके अलावा हम उसको भी ठीक इसी प्रकार एक नोट आगे लगाएंगे, फिर टर्न लेंगे और फिर पूरा एक राउंड कंप्लीट करते हुए एक नोट लगाएंगे, फिर वापस। तो ये लेफ्ट वाला है तो इसे हम राइट साइड में हमें इसकी नोट लगानी, ठीक है, ताकि वो हमारी जो नोट है वो कहीं दिखे भी नहीं, और एक सिंपल सी छोटी सी नोट लगानी, डेट सीट। I hope दोस्तों आपको क्लियर हो गया होगा कि किस तरीके से हम हमारे ncc के dms shoes को बांध सकते हैं, पॉलिश कर सकते हैं और सही तरीका क्या है शूलेस बांधने का। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल नोटिफिकेशन ऑन करो और कमेंट करके बताओ नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे बनाओ। तब तक आप ये दूसरी वीडियोस देख सकते हैं और साथ में हमारे कुछ ब्लॉग्स भी देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।